Hello friends, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Rising Ghorawal पर। मैं हूं आपका फ्रेंड परमेश्वर सिंह और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं tuples and creating tuples means Python में tuples क्या होते हैं और इन्हें कैसे क्रिएट किया जाता है। देखिए definition. In Python tuples are sequences that are used to store a tuple of values of any type. Python tuples are immutable means Python में tuples ऐसे sequences होते हैं जिनका यूज किसी भी प्रकार के tuple टाइप ऑफ वैल्यूज को स्टोर करने के लिए किया जाता है। Python tuples immutable होते हैं मीन्स इसके एलिमेंट्स को इन प्लेस चेंज नहीं किया सकता है। Python में स्ट्रिंग और tuple दो ऐसे डाटा टाइप होते हैं जो immutable होते हैं, मीन्स इनके एलिमेंट्स को इन प्लेस चेंज नहीं कर सकते हैं, जबकि लिस्ट एक म्यूटेबल डाटा टाइप है और इसके एलिमेंट को इन प्लेस चेंज कर सकते हैं। देखिए एग्जाम्पल, लिस्ट के एलिमेंट्स को स्क्वायर ब्रैकेट में राइट करते हैं, जबकि tuple के एलिमेंट्स को पैरेंथेसिस यानी स्मॉल ब्रैकेट्स में राइट किया जाता है। देखिए एग्जाम्पल, यहाँ पर मैं क्रिएट करता हूँ एक लिस्ट एल और इसके एलिमेंट होंगे वन, टू, थ्री, फोर और फाइव। इसका सेकंड एलिमेंट है टू, जिसे एक्सेस करने के लिए मुझे इस तरह से राइट करना होगा एल स्क्वायर ब्रैकेट और उसका इंडेक्स, उसका इंडेक्स है वन। ओके, तो मैं यहाँ पर एंटर की प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर देखिए टू आ चुका है, जो कि इस लिस्ट का सेकंड एलिमेंट है। यदि मुझे इस एलिमेंट को चेंज करना है, मीन्स सेकंड एलिमेंट को चेंज करना है, तो मुझे इस तरह से राइट करना होगा एल स्क्वायर ब्रैकेट और उसका इंडेक्स, और यहाँ पर मुझे राइट करना होगा न्यू वैल्यू। ओके, तो न्यू वैल्यू है फाइव। ओके, और फिर मैं एंटर की प्रेस करता हूँ और फिर मैं यहाँ पर एल राइट करता हूँ और इसे प्रिंट करके चेक करता हूँ। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिस्ट का एलिमेंट चेंज हो चुका है क्योंकि लिस्ट एक म्यूटेबल डाटा टाइप है। ओके, यदि मैं इस प्रोसेस को tuple के साथ अप्लाई करूंगा तो उसका एलिमेंट चेंज नहीं होगा। देखिए एग्जाम्पल, यहाँ पर मैं क्रिएट करता हूँ एक tuple टी जिसके एलिमेंट्स हैं वन, टू, थ्री, फोर और फाइव, और इसका थर्ड एलिमेंट है थ्री, उसे मैं एक्सेस करता हूँ। इसके लिए मुझे राइट करना होगा टी स्क्वायर ब्रैकेट और उसका इंडेक्स, तो यहाँ पर थ्री का इंडेक्स होगा टू। ओके, फिर मैं एंटर की प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर देखिए थर्ड एलिमेंट आ चुका है। ओके, यदि मुझे इसे चेंज करना होगा तो मैं इस तरह से राइट करूँगा टी और इसका इंडेक्स और फिर यहाँ पर न्यू वैल्यू। ओके, और फिर मैं एंटर की प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर देखिए एरर आ चुका है, क्योंकि tuple एक immutable डाटा टाइप है जिसके एलिमेंट्स को हम इस तरह से चेंज नहीं कर सकते हैं। Python में tuples के फोर टाइप्स होते हैं, empty tuples, single element tuples, long tuples और nested tuples. क्रिएट करते हैं एम्प्टी tuples. एम्प्टी tuple को क्रिएट करने के लिए सिंपली आपको इस तरह से राइट करना होगा, tuple name assign empty parenthesis. Okay, इस तरह से टी टी एक एम्प्टी tuple है। ओके, मैं इसे प्रिंट करता हूं तो देखिए यहाँ पर एम्प्टी पैरेंथेसिस आ चुका है। ओके, मीन्स जो टी टी वेरिएबल है वह एक tuple टाइप है। ओके, इसका टाइप चेक करना है तो आप टाइप फंक्शन का यूज करके चेक कर सकते हैं, टाइप और ब्रैकेट में टी टी। ओके, देखिए यहाँ पर आ गया क्लास tuple, मीन्स जो टी टी वेरिएबल है वो tuple टाइप है। ओके, एम्प्टी tuple को आप इस तरह से भी क्रिएट कर सकते हैं, जैसे T one assign tuple means tuple function का यूज करके। ओके, और फिर मैं एंटर की प्रेस करता हूं तो यहाँ पर जो टी वन है वह एक एम्प्टी tuple है। ओके, इसका भी टाइप चेक करना है तो आप कर सकते हैं। ओके, इस तरह से। ओके, देखिए आ गया क्लास tuple. ओके, और अब मैं क्रिएट करता हूँ सिंगल एलिमेंट tuple. इसके लिए मैं राइट करता हूँ एक वेरिएबल न्यू टी और इसमें मैं असाइन करता हूँ पैरेंथेसिस में सिंगल एलिमेंट। ओके, और फिर मैं इसका टाइप चेक करता हूँ, टाइप न्यू टी, और यहाँ पर देखिए जो इसका रिजल्ट है आया है क्लास I N T, means जो न्यू टी है वह tuple नहीं है बल्कि वह एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल है। ओके, तो tuple क्रिएट करने के लिए मुझे राइट करना होगा new T assign five comma. Okay, means आपको पैरेंथेसिस में एक एलिमेंट राइट करना है, फिर आपको कॉमा लगा देना है। ओके, तो इस तरह से सिंगल एलिमेंट tuple क्रिएट हो जाएगा। ओके, अब चेक करते हैं, देखिए न्यू टी। ओके, देखिए आ गया क्लास tuple. ओके, और इसे मैं प्रिंट भी कर लेता हूँ। ओके, देखिए यहाँ पर आ गया इसका single element. Okay, single element tuple को आप इस तरह से भी क्रिएट कर सकते हैं, डायरेक्टली एन टी असाइन और डायरेक्ट आप राइट कर दीजिए फाइव कॉमा। ओके, तो भी सिंगल एलिमेंट tuple क्रिएट हो जाएगा। ओके, चेक करते हैं, टाइप एन टी। ओके, देखिए यहाँ पर आ गया क्लास tuple. इसकी वैल्यू को मैं प्रिंट कर देता हूँ एन टी एंटर। ओके, तो देखिए यहाँ पर इसका एलिमेंट आ चुका है। ओके, अब मैं क्रिएट करता हूँ long tuples. Long tuples means ऐसे tuples जिनके एलिमेंट्स कई लाइंस में होते हैं। देखिए एग्जाम्पल, नम वेरिएबल असाइन, यहाँ पर मैं इसके एलिमेंट्स ऐड करता हूँ one comma two comma three comma, फिर मैं एंटर की प्रेस करता हूँ, फिर मैं करता हूँ फोर फाइव सिक्स, फिर कॉमा, फिर एंटर। ओके, और यहाँ पर मैं ऐड करता हूँ S U N M O N okay और फिर मैं ब्रैकेट को क्लोज कर देता हूँ ओके तो यहाँ पर जो नम है वह एक long tuple है जिसके एलिमेंट्स कई लाइंस में हैं। अब मैं क्रिएट करता हूँ nested tuples. Nested tuples means ऐसे tuples जो एलिमेंट्स के रूप में tuples को स्टोर करते हैं। देखिए एग्जाम्पल एन टी असाइन और इसके एलिमेंट है फाइव सिक्स और इसका थर्ड एलिमेंट एक tuple है ओके जिसके एलिमेंट है सेवन और एट ओके और इसका नेक्स्ट एलिमेंट है नाइन और फिर मैं इसे क्लोज कर देता हूँ ओके फिर मैं एंटर की प्रेस करता हूँ ओके और फिर मैं इसके थर्ड एलिमेंट को एक्सेस करता हूँ जिसका इंडेक्स होगा टू ओके जो कि एक सेल्फ एक tuple है ओके तो इस तरह से nested tuple को क्रिएट करते हैं। देखिए creating tuples from existing sequences means existing sequences जैसे स्ट्रिंग, लिस्ट और tuples का यूज करके tuples क्रिएट करना, और इस तरह के sequences से tuples क्रिएट करने के लिए हम यूज करेंगे tuple function का। देखिए एग्जाम्पल tuples फ्रॉम स्ट्रिंग, इसके लिए मैं राइट करता हूँ एक वेरिएबल t और फिर मैं राइट करता हूँ tuple function और इसके इनसाइड मैं राइट करता हूँ स्ट्रिंग लाइन्स ओके और फिर मैं एंटर की प्रेस करता हूँ और इस तरह से tuple क्रिएट हो चुका है और इसे मैं प्रिंट करता हूँ ओके देखिए तो यहाँ पर एक स्ट्रिंग से tuple क्रिएट हो चुका है ओके और अब मैं क्रिएट करता हूँ एक लिस्ट से tuple ओके तो इसके लिए मैं एक लिस्ट रेडी करता हूँ एल और इसके एलिमेंट होंगे one two three four five okay और अब मैं क्रिएट करता हूँ एक न्यू tuple टी टी और इसमें मैं असाइन करता हूँ लिस्ट को ओके tuple function का यूज़ करके ओके देखिए मैं इसे प्रिंट करता हूँ ओके देखिए यहाँ पर ये tuple क्रिएट हो चुका है ओके देखिए tuple फ्रॉम tuple मीन्स एक tuple के एलिमेंट्स को दूसरे वेरिएबल में कॉपी करना। तो इसके लिए मैं सिंपली ऐड करता हूँ ए असाइन टी टी, तो टी टी वेरिएबल में जो एलिमेंट है वही वेरिएबल ए में भी एलिमेंट होंगे ओके tuple के एलिमेंट को आप इस तरह से tuple function का यूज करके भी आप कॉपी कर सकते हैं ओके टी टी। तो यहाँ पर मैं इसे प्रिंट करता हूँ ओके देखिए जो एलिमेंट्स टी टी वेरिएबल में है वही वेरिएबल बी बी में भी है ओके तो इस तरह से आप tuple को कॉपी कर सकते हैं, मीन्स एक tuple से दूसरे tuple को क्रिएट कर सकते हैं ओके देखते हैं creating tuple from user input means tuple को यूजर के द्वारा इनपुट लेना ओके एक tuple को यूजर के द्वारा हम दो तरीके से इनपुट ले सकते हैं, tuple function का यूज करके और eval function का यूज करके। देखिए एग्जाम्पल, मैं राइट करता हूं variable T T assign tuple input enter tuple elements, okay, और फिर मैं एंटर की प्रेस करता हूं और यहाँ पर मैं tuple के एलिमेंट्स को इनपुट कर देता हूं। ओके, और फिर मैं एंटर की प्रेस करता हूं और अब मैं tt वेरिएबल को प्रिंट करता हूं। ओके, तो देखिए यहाँ पर tuple क्रिएट हो चुकी है। ओके, और फिर मैं यूज़ करता हूं eval function का, eval input enter a tuple. Okay, और फिर मैं यहाँ पर एक tuple इनपुट करता हूँ eight comma five three comma two. Okay, फिर मैं एंटर की प्रेस करता हूँ और फिर से मैं tt को प्रिंट करता हूँ। ओके, तो इस तरह से हम एक tuple को यूज़र के द्वारा इनपुट ले सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो इस तरह से ये वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो उसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.